एक तरफ देश भर के किसान हैं जो केंद्र सरकार के तीन कृषि विधेयक के खिलाफ पिछले दस दिनों से आंदोलन कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ किसानों का ही एक बड़ा वर्ग है जो इस विधेयक को बरकरार रखने की मांग कर रहा है और इसी मांग को लेकर ये किसान आज कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर से मिले हैं। Kanwal Singh Chauhan का अतिरिक्त परिचय ये है कि इन्हें कृषि में इनके योगदान के लिए भारत सरकार ने पद्मश्री से भी सम्मानित किया है। कंवल सिंह जी, सबसे पहले आप ही से जानना चाहेंगे, एक तरफ आपके भाई हैं जो लगातार ठंड में, सर्द में प्रदर्शन कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं, उनकी मांग ये है कि तीनों विधेयक जो हैं वो रद्द किए जाएं।
जी।
आप कह रहे हैं कि ये विधेयक सही है और इसको बरकरार रखा जाए और यही मांग आप कृषि मंत्री से भी कर रहे हैं। किसानों के बीच ये विरोधाभास, ये जो डिफरेंसेस हैं वो किस वजह से?
आज पूरा हरियाणा प्रदेश से किसान संगठन और किसानों के प्रतिनिधि, किसान और साथ में जो एफपीओ बने हुए हैं, फार्म प्रोड्यूसर कंपनी, उनके प्रतिनिधि आए और उन सबने माननीय कृषि मंत्री से मुलाकात की और उनको एक ज्ञापन सौंपा कि जो तीन विधेयक सरकार किसानों के हित के लिए लेकर आई है, ये विधेयक बने रहे, इनमें जहाँ तक सुधार की बात है कुछ सुधार किया जाए, कुछ सुझाव कृषि मंत्री को दिए गए। इसमें इसमें जो भ्रम की स्थिति में किसान है, जो भ्रम किस इस बात का है कि किसानों को एमएसपी नहीं मिलेगा, मंडी खत्म हो जाएगी, किसान बर्बाद हो जाएंगे, इस भ्रम दूर को दूर करने के लिए हमने सभी संगठनों ने कृषि मंत्री से मांग की है कि हमें लिखित में ये दिया जाए कि एमएसपी ख़त्म नहीं होगा, मंडी बने रहेगी। साथ में हमने ये भी मांग की है कि यदि मंडी बाहर टैक्स नहीं है तो मंडी में भी टैक्स ना हो ताकि मंडी बनी रहे। और तीसरा ये भी मांग की है हमने कि अभी जो एसडीएम के पास है, इसमें एक ये भी है कि उसका जो एसडीएम निपटारा करेगा, इसके लिए हमने मांग की है कि किसानों का अलग से एक न्यायालय बने या फोरम बने जिसमें किसान प्रतिनिधि भी हो, जो जल्दी से जल्दी किसानों की समस्याओं का निपटारा कर सके।
सर, आप आपने जो ज्ञापन दिया है उसमें ये लिखा गया है कि तीनों जो बिल हैं, विधेयक हैं, वो बरकरार रखे जाएं, वो रद्द न किए जाएं।
जी। जी।
ऐसी क्या खासियत उसमें आपको लगती है जो आपके दूसरे किसान भाइयों को उसमें नहीं दिख रही है?
इसमें हमें खासियत ये लगती है कि जैसे कि हम भुक्तभोगी है, हमारी फूड प्रोसेस की छोटी छोटी इंडस्ट्री भी है, हम बेसिकली किसान ही हैं। और जब हम टमाटर का प्रोसेस करते थे, टमाटर किसानों अपने किसानों से एक कोऑपरेटिव सोसाइटी हमने बनाई हुई थी। जब किसानों का हम टमाटर लेके आए तो हमारे पास एपीएमसी के लोग आ जाते थे और कहते थे कि आप तो किसान से डायरेक्ट टमाटर नहीं खरीद सकते, इसका मंडी फीस आपको देनी पड़ेगी। ऐसा कानून देश में, मुझे भी अचरज हुआ कि देश में ऐसा भी कानून है। इसके बाद हमने एक बार सनस्टार जो चावल मिल है उससे ऑर्गेनिक खेती, बासमती ऑर्गेनिक खेती की। तब हम बेचने की बारी आई तो उन्होंने कहा कि नरला मंडी आप अपनी धान ले जाओ और वहाँ से हम परचेज करेंगे। क्यों हमें पता चल, पहली बार पता चला कि देश में ऐसा भी नियम है कि कोई भी प्रोसेस इंडस्ट्री या कोई भी चावल मिल किसानों से अच्छी क्वालिटी का ऑर्गेनिक धान पैदा करवा कर खरीद सकता है। तो हमें अचरज सा हुआ है और हमने मांग सरकार से उसी समय मांग उठानी शुरू कर दी थी कि एपीएमसी एक्ट में सुधार करके किसानों को अधिकार मिले और प्रोसेस इंडस्ट्री को भी अधिकार मिले कि मंडी से बाहर भी खरीद फरोख्त उनके जिन्स की हो सके।
तो इस कानून में वो व्यवस्था है।
इस कानून में वो व्यवस्था है। हालांकि फल और सब्जी 2014 में इस कानून से बाहर कर दिए गए थे और अब ग्रेन्स को भी इस दालें और ग्रेन्स को सबको इस कानून से बाहर कर दिया गया है। ये ज़रूरी है। और दूसरी बात मैं एक और बताना चाहूँगा, या हमारी भारत सरकार ने दस हज़ार एफ पी ओ बनाने का जो टारगेट लिया है, यदि इस कानून को ख़त्म नहीं बनाया गया, एपीएमसी एक्ट में सुधार नहीं किया गया और किसानों एफपीओ को किसानों से सीधी खरीदारी करने का अधिकार नहीं मिला, तो एफपीओ का कोई औचित्य नहीं रह जाता है, क्योंकि एफपीओ की कंपनी होगी, किसानों की कंपनी होगी और किसान अपना माल अपनी कंपनी को बेच सके, ये एक अधिकार की बात है और ये होना जरूरी है।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।